आजकल की भागती दौड़ती ज़िंदगी में किसी के पास भी टाइम नहीं है और जब टाइम नहीं होता है तब हमारे काम समय पे नहीं होते, हमें चिड़चिड़ापन लगता है, काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है और एंजाइटी की प्रॉब्लम होती है, जो हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक है। जब टाइम कम है, इतना ज़्यादा स्ट्रेस है, तो हम अपनी लाइफ को ही क्यों ना ईजी बनाया जाए। वेल हम HomeMakers का जॉब कुछ ऐसा है कि हमें एक मिनट के लिए भी टाइम नहीं मिलता, बट हम कुछ home hacks को फॉलो करके अपनी लाइफ को बहुत ही ज़्यादा ईजी कर सकते हैं। सारे काम समय पे होंगे और हमें कभी भी गुस्सा वगैरह नहीं आएगा। तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, इसे पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपको भी मेरी तरह प्लांट्स का शौक है, आप घर पे कुछ प्लांट्स रखते हैं, कुछ बाहर प्लांट्स रखते हैं, कुछ इंडोर में प्लांट्स रखते हैं, कुछ आउटडोर प्लांट्स रखते हैं, तो जो भी आपने इंडोर में अपने प्लांट्स को रखा है, चाहे वो एरिका पाम का ट्री हो, चाहे वो मनी प्लांट हो, उन सारी चीज, उन सारे प्लांट्स को आप सुबह की धूप जरूर दिखाएं। ये जरूरी नहीं है कि आप रोज ही उन्हें धूप दिखाएं, लेकिन हर दूसरे दिन आपको उन्हें सनलाइट देना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये उनकी ग्रोथ के लिए भी बहुत ही ज्यादा बेनिफिट करता है। बहुत सारे ऐसे कमेंट भी आते हैं कि मैम मेरे मनी प्लांट का ट्री ग्रो नहीं कर पाता है, मैं बार बार वो गल के सड़ जाता है या सही से लगता नहीं है। तो आप देख सकते हैं मैंने भी इसे कटिंग से लगाया है। विश्वास मानिए मैं इसे 10 दिन में एक बार पानी देती हूँ, ग्रो करने का अच्छा खासा समय मिल जाता है। और ऐसी बात नहीं है कि हमें हर चीज़ के लिए टाइम निकालने की ज़रूरत होती है या उन सारी चीज़ों को अपनी टू do list में लिखना ज़रूरी रहता है। घर में ऐसे बहुत सारे काम होते हैं जो हम चलते फिरते कर सकते हैं। जैसे आपके अगर स्विच बोर्ड बहुत ही ज़्यादा गंदा हो गया, इस तरह का नज़र आने लगा है, स्पेशली किचन में, क्योंकि किचन में काफ़ी ज़्यादा ग्रीसिंग का काम होता है, ऑयल निकलता है, तो किचन का जो स्विच बोर्ड होता है वो बहुत ही ज़्यादा गंदा होता है, इसलिए आप उसे चलते फिरते आराम से कुछ hacks को फॉलो करके उन्हें साफ कर सकते हैं। मैं बस कॉटन और यहाँ पर नेल पेंट रिमूवर लेती हूँ और उसके बस हल्के हाथों से घी और उसे बस हल्के हाथों से घिस दिया तो ये बिल्कुल चमकता दमकता हो जाता है। इन स्विच बोर्ड को साफ करना भी हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि हम क्या करते हैं कभी कभी गंदे हाथों से छूते हैं तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ बैक्टीरिया का बिल्डअप होता है। तो ये सारे काम तो हम ऐसे ही चलते फिरते कर सकते हैं। इस तरह अगर आपके घर में इस तरह का स्टील या प्लास्टिक का organizer और अगर आपने उसमें किसी तरह लाइनर नहीं रखते हैं तो क्या होता है कि ऊपर वाली चीज आपको आसान तरीके से नीचे चल जाती है क्योंकि इसमें होल रहता है। वेल, इन सारी चीज़ों को करने के लिए आपको पैसों की खर्च करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। ये एक प्लास्टिक का रैपर है जिसमें मेरे घर में कुछ आया था, कुछ नए आइटम मैंने परचेस किए थे तो उसमें निकला था, तो उसे मैं एज ए लाइनर इसमें यूज़ करूंगी। चाहे तो आप न्यूज़पेपर लगा दें, चाहे तो आप बच्चों के कोई पुराने वर्कशीट लगा सकते हैं, जिससे सामान आपके बिल्कुल ही सेफ रहेंगे। एंड एक और हैक ये भी है कि जब भी घर में प्याज आते हैं तो प्याज को उन बास्केट में रखने से पहले उनके छिलके को आप हल्के हाथों से इस तरीके से हटा लें और उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा छिलके हैं वो जब बाहर आ जाए तब आप उसे अपने organizer या बास्केट में रखें। लंबे दिनों तक इनकी क्लीनिंग करना आपको नहीं पड़ेगा। और और यस, उन छिलकों को आप फेंके नहीं, उन छिलकों को आप एज ए फर्टिलाइजर यूज कर सकते हैं। बस इसे आप किसी डब्बे में डाल दें, डब्बे में डाल के उसमें पानी डाल दें, ओवरनाइट के लिए इसे छोड़ दें और नेक्स्ट मॉर्निंग इसे डाइल्यूट करके अपने प्लांट्स में दें। हमारे घर में बहुत तरह के कॉम होते हैं, कुछ ब्रशेस होते हैं, कुछ इस तरह के सिंपल कॉम होते हैं। तो इस तरह के जो प्लेन कॉम होते हैं उसे साफ करने का बहुत ही सिंपल तरीका है कि आप कोई भी पुराना टूथब्रश से आप इसे क्लीन कर सकते हैं, बट, बट इस तरह के जो ब्रश वाले कॉम होते हैं उन्हें साफ करने के लिए आपको कुछ hacks को फॉलो करना पड़ता है। मैं जो हैक फॉलो करती हूँ इसे क्लीन करने के लिए वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है और मुझे कम एफर्ट पे बेस्ट रिजल्ट मिलता है। क्या किया मैंने, यहाँ पर लिया यू पिन, इस तरह का जो जूड़ा पिन आता है आप वो ले ले और उससे आप इसके सारी गंदगी को बाहर निकाल सकते हैं। बहुत सारे बाल फंसे हो जाते हैं, बहुत सारे बालों की गंदगी रहती है, तो वो सारी चीज़ इससे बहुत ही अच्छी तरीके से बाहर आ जाएंगे। I think camera से उतना ज़्यादा पता नहीं चल रहा है, लेकिन जब आप इसे डेली लाइफ में ट्राई कीजिएगा तो आपको वहाँ पर बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। अगर ऐसा ना करके मैं इसे डायरेक्ट पानी में डाल दूंगी तो ये कभी भी साफ नहीं होगा, बाल वगैरह और ज़्यादा इस पर चिपक जाएंगे, बैक्टीरिया भी जम जाएगा। तो सबसे पहले इसे ड्राई क्लीन करें, उसके और उसके बाद आप किसी भी मग में थोड़ा सा ल्यूकवार्म वाटर, थोड़ा सा hand wash, little bit of Dettol डाल के आप इन कॉम को इसमें थोड़ी देर के लिए छोड़ दें। इससे क्या होगा कि जो भी बैक्टीरिया, डैंड्रफ के रूप में जो भी फंगस होंगे वो सारे इससे क्लीन हो जाएंगे और, और आपका कॉम पूरी तरीके से साफ होगा। कंघी को साफ करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बालों के हेल्थ के लिए, जिससे डैंड्रफ वगैरह की प्रॉब्लम कभी भी नहीं होगी। वेल, आप भी अगर रेंटेड अपार्टमेंट पे रहते हैं और आपके किचन में मात्र एक स्विच है जिसमें आपको अपने किचन से रिलेटेड जितने सारे अप्लायंसेस है उसे हैंडल करना पड़ता है, तो ये आपका काफी ज्यादा टाइम को वेस्ट करता होगा। एक प्लग निकाला फिर दूसरा लगाया, तो ये काफी ज्यादा इरिटेटिंग भी है और उसके वायर आपके किचन के लुक को हमेशा ही एक मेसी लुक देते होंगे। तो इसके लिए आप इस तरह का थ्री पिन प्लग यूज कर सकते हैं। इसे बस अपने स्विच बोर्ड में लगा ले और उसके बाद आप इसमें थ्री अप्लायंसेस को ईजिली हैंडल कर सकते हैं, यानी आपका किचन भी क्लीन, आपकी टाइम की भी बचत। तो आज शाम में आने वाले थे आरव के कुछ फ्रेंड्स। और बच्चों को अगर आपको खुश करना है तो I think pizza is the best option. घर पे आज बना रही हूँ वेज पिज्जा। बहुत ज़्यादा वेजीज तो घर पे अवेलेबल नहीं थे, लाल शिमला मिर्च था, हरे शिमला मिर्च थे, कुछ कॉर्न, प्याज, टमाटर से ही सारी चीज़ों को प्रिपेयर करूंगी। अगर आपको अपने बच्चों का दिल जीतना है या उसका जो टेस्टी मील होता है उसे ज़रूर बनाएं। हाँ, हमेशा ज़रूरी नहीं है कि आप उसे जंक फूड खिलाएं, कुछ हेल्दी वे में कुछ थोड़ा सा ट्विस्ट लगा के आप उसे एक हेल्दी खाना दे सकते हैं। और यहाँ पर मैंने सिंपल सा पिज़्ज़ा बेस लिया है, थोड़ा सा बटर स्प्रेड करेंगे इसके ऊपर, उसके बाद डालेंगे पिज़्ज़ा सॉस एंड मायोनीज और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से पहले स्प्रेड कर लेंगे। अब इसके ऊपर थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ लगा रही हूँ और जितने सारे वेजीज हैं उसे वन बाय वन करके मैं लगा दूंगी। मेरी ऐसी रिसर्च है कि बच्चों को पिज़्ज़ा इसलिए पसंद आता है क्योंकि उसमें ना तो चिलीज होता है बट उस बट उसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। तो और अगर हम पिज़्ज़ा को बहुत सारे वेजीज से लोडेड करके बनाएं तो वो कहीं ना कहीं एक हेल्दी भी हो जाता है। यहाँ पर मैंने चीज़ को टुकड़ों में काट के पहले डाला है और उसके ऊपर डालूंगी मोज़रेला चीज़।
और मोज़रेला चीज़ को डालने के बाद इसे मैं डालूँगी बेक करने के लिए। आप चाहे तो इसे नॉर्मल तवे पे बेक कर सकते हैं या आप इसे या आप इसे ओवन या ओटीजी में कर सकते हैं। तो 180 डिग्री पे मैंने यहाँ पर 15 मिनट इसे बेक किया है और उसके बाद this is the final result. बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। इसे बनाते बनाते मुझे भी मन कर गया कि हम अपने लिए भी आज कुछ टेस्टी बनाएं। तो मैंने अपने हस्बैंड के लिए भी एक और पिज़्ज़ा बेस से इसे बनाया है और आप सोच सकते हैं कि आरव और उसके फ्रेंड्स आज कितना ज़्यादा खुश होने वाले हैं। सेम उसी तरीके से अभी अंगूर का भी सीज़न है। घर पे बहुत ज़्यादा अंगूर आ रहे हैं जो खाने में बहुत ही ज़्यादा मीठे लगते हैं। बट जब हम इस बट जब हम अंगूर को खाते हैं तो उसे क्लीन करने का हमें प्रॉपर तरीका भी पता होना चाहिए। आप एक बोल ले लें, उसमें आप पानी को डाल दें और उसके ऊपर डालें आप नमक। यहाँ पर आप सादा नमक यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप सेंधा नमक का भी यूज़ कर सकते हैं। मिक्स करें चीज़ों को और उसके बाद अंगूर को इसमें डिप कर दे और इसे 10 से 15 मिनट एज it is छोड़ दें। और इस 10 से 15 मिनट के बीच आप अपने घर के बहुत सारे कामों को भी निपटा सकते हैं। तो आरव अभी खुद से बात लेता है तो बस मुझे उसे बीच-बीच में जाके देखना पड़ता है। तो ये सारे काम मैं यहाँ पे निपटा रही हूँ और ठीक 15 मिनट के बाद बस आप एक स्ट्रेनर में अंगूर को इस तरह से स्ट्रेन कर ले और एंजॉय कीजिए अपने मीठे-मीठे अंगूर।
अच्छा, ये सारे कामों के बीच आप अपने आप की केयर करना कभी ना भूलें। जब आप खुद खुश रहते हैं तभी आप पूरे घर को मैनेज कर पाइएगा और ये आपको इनर हैप्पीनेस देने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। तो आपके बॉडी, हेयर, स्किन को जो भी चीज़ की ज़रूरत है उसे आप ज़रूर टाइम दें। तो आज मैंने अपने बालों के केयर के लिए एक बोल लिया है। सबसे पहले इसमें फ्रेश एलोवेरा पल्प डालेंगे। आप चाहे तो मार्केट वाला भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये इस तरीके का मैंने लगभग दो चम्मच पल्प का यूज़ किया है। Then यहाँ पर डालेंगे इवियन 400 जो विटामिन ई की कैप्सूल होती है। हमारे स्किन, हमारे हेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। आप इंटरनेट पे चेक कर सकते हैं और आपको ये कैप्सूल किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। के बाद यहाँ पर मैं डालूंगी कोकोनट ऑयल। इसे भी मैंने लगभग एक चम्मच डाला है और इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इस DIY का यूज आप अपनी स्किन में कर सकते हैं, आप अपने हेयर के लिए कर सकते हैं। रात को सोने के समय इसे मैं डेली अपने फेस पे लगाती हूँ, बिल्कुल फ्रेश बनाती हूँ, फ्रेश अप्लाई करती हूँ और अदरवाइज आप इसे दो दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। बालों के लिए बनाया है इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा बनाया है और जब बालों में यूज़ करेंगे तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा टी ट्री ऑयल भी इसमें ऐड करूंगी। तो इसे अप्लाई करने का सिंपल सा फॉर्मूला है कि जिस दिन आपको बालों में शैम्पू करना हो उससे आप दो घंटे पहले इसे अपने बालों में अप्लाई करें। मॉर्निंग का समय मैं जनरली लेती हूँ, जब मैं सुबह उठती हूँ तो सबसे पहले इन कामों को निपटा लेती हूँ ताकि मेरे दूसरे काम बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना हो। इसे लगा लिया और फिर सारी चीज़ों को किया, बच्चों को स्कूल भेजना हो, पति को ऑफिस भेजना हो, सारे काम बहुत आसान तरीके से हो जाते हैं। फिर आप अपने कोई भी फेवरेट शैम्पू से आप इसे वॉश आउट कर ले। सो इस तरीके के छोटे-छोटे hacks को फॉलो करके आप अपना पूरी तरीके से ध्यान रख सकते हैं। So that's all for today. आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो जाते तो जाते जाते इस वीडियो को लाइक जरूर करें and yes it's completely free, आप इसे आसानी तरीके से शेयर कर सकते हैं। एंड मैं प्रिया आप लोग से फिर से मिलूंगी न्यू वीडियोस के साथ, यूजफुल वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।